बाई और बेनों, जब मैं किसी भी पदपन नहीं था और पार्टी का एक छोटा सा कायर करता था और पार्टी के काम के लिए हिंदुस्तान भर में ब्रह्मन करता था और मुझे अक्सर प्रयाग राज आना होता था एक तो यहां की युनिवर्सिटी का गवरव और दूसरा यहां के होनहार चात्र चात्रा हैं आपका हे प्यार आपके आशिरवाद मैं ब्याज समेट लोटाऊंगा दोस्तों और मैं विकास करके लोटाऊंगा प्रयाग राज एक तरह से मेगावी युवाओं का भी संगम है लेकिन 2017 के पहली की सरकारों ने यहां की प्रतिष्ठा को खूब फेस पहुचाई दोस्तों पूरे प्रदेश पूरे देश से जो युवाओं यहां आते हैं उनसे इन गोर परिवार वादियों ने छल किया है छल किया है आप भी जानते हैं कि नोकरी के नाम पर पिछली सरकारों के आयोग में बैटे लोग किस क्वालिफिकेशन को जरूरी मानते थे इनके लिए योग्यता की एहमियत नहीं बलकि सिफारिस, जातिवाद, छेत्रबाद और नोटों के बंडल यही सब कुछ था इन लोगों ने अपने कारोबारियों को आयोगों की जिम्मेदार प्रदों पर बिठा कर जो खेल खेला उसने कितनी यही युवाओं की जिन्दिगिया तबाख कर दी होनहार युवाओं की आज ये लोग नोकरी के नाम पर फिर उत्तरब्रदेश के युवाओं को दोखा दे रहे हैं दोखा भाईयों बेनों सच्चा ये हैं कि इन लोगों ने अपने दस साल के सासन में सिरफ दो लाख लोगों को सरकारी नोकरी दी और वो भी भाई बतिजावाद जाती वाद पैसों के बंडल जबकि योगी जी की सरकार ने अपने पांच साल में उन्होंने दस साल में दो लाख और योगी जी ने पांच साल में पांच लाख नवजवानों को सरकारी नोकरी दी और ये नोकरीयों में भी सिफारिस का रास्ता नहीं ब्रस्टाचार का रास्ता नहीं जाती वाद का रास्ता नहीं भाई बतिजे वाद का रास्ता नहीं पूरी तरह पार दर्शिता के साथ गरीब के मेटे बेटी को भी रोजगार देने का काम किया साथियों हमारी सरकार ने युवाओं की दिक्कत को समझना उनकी परेशानियों को दूर करने का इमानदारी से प्रयास किया है पहले उत्तर प्रदेश में PCS की परीच्छा का सलेबास और UPSC का सलेबास अलग-अलग होता था और इसके गण क्या होता था छात्र छात्राएं इन दोनों परीच्छाओं की अलग-अलग तैयारी करते थे उनके पर बहुत बोज बढ़ जाता था बहुत समय लगता था दन भी बहुत खर्चा होता था हमारी सरकार ने आपकी ये परेशानी समझी और अब आज यूपी, PCS और UPSC का सलेबास लग-बग एक जैसा कर दिया याने एक ही मेहनत से, उतनी ही मेहनत से आप दोनों परीच्छा की तैयारी करिए दोनों परीच्छाएं दीजिए और आप आगे आकर के देश का भविश्य बनाईए हमारी सरकार ने गुरूप C और गुरूप D की नोकरियों से जो इंटर्यू खत्प किया उसका भी लाब अनेक युवाओं को मिला है